अब दुख दूर भगेगा, होगी खुशियों की छाया। ना बचेगा संकट बाकी, होगी खुशहाल ये काया। कोई कष्ट नहीं अब बाकी होगा, मेरा जीवन अब संवरेगा। दिन मेरे भी सुधरेंगे जब गुरुजी का आशीर्वाद मिलेगा। पूज्य गुरुजी एक ही आशा, करना बेड़ा पार हमारा, हम पर भी कृपा करना, खुश हो संसार हमारा। जय गुरुदेव।
भाग्य दर्पण, उम्मीद की एक किरण।
जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ। बात चल रही थी राशिफल की, कैसा रहने वाला है आपका इस सप्ताह, क्या सौगात लेकर आने वाला है आपकी राशि के लिए। पहले दो पार्ट में हमने बात करी पहली आठ राशियों की, मेष राशि से लेकर के और वृश्चिक राशि तक। अब बात करेंगे बाकी बची हुई चार राशियों की, कैसा रहने वाला है बाकी की चार राशियों के लिए सप्ताह 3 मई से लेकर के 9 मई तक। शुरुआत करेंगे राशि चक्र की नौवीं राशि यानी धनु राशि से। धनु राशि वाले लोगों, सप्ताह की शुरुआत से अंत तक कई ग्रहों का स्थान परिवर्तन होगा और यह वो समय होगा जब आपका स्वास्थ्य सामान्य से ज्यादा मजबूत रहेगा और आप विभिन्न प्रकार की शारीरिक समस्याओं से निजात पा जाएँगे, निश्चित रूप से आप छुटकारा पा जाएँगे। जिन लोगों ने कहीं कोई इन्वेस्टमेंट की हुई है, कोई निवेश किया हुआ है, उन्हें इस सप्ताह आर्थिक हानि हो सकती है, इसलिए कंट्रोल रखें, बेहतर होगा। और कहीं ना कहीं फाइनेंशियल लॉसेज होते हुए दिख रहे हैं। मंगल ग्रह की आपकी राशि पर जो पूर्ण दृष्टिपात होने से इस सप्ताह आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति तो होगी। यदि आप किसी अधिकारी या किसी इन्वेस्टर से मुलाकात करने के लिए पहले से ही प्रयास कर रहे हैं तो इस सप्ताह अचानक से किसी करीबी या दोस्त की मदद से आपकी उनसे मुलाकात भी संभव हो जाएगी, मुमकिन है। राशि स्वामी बृहस्पति का चंद्र ग्रह के साथ युक्त होने से इस सप्ताह अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए इस राशि के हर छात्र को एक सही और प्लानिंग करके योजनाबद्ध तरीके से आगे बढ़ने और अपने लक्ष्य प्राप्ति के लिए जो भी जरूरी हो उसकी एक सूची यानी टू डू लिस्ट बनाने की आवश्यकता होगी। इसी से ही आप अपनी एनर्जी और समय की बर्बादी से बच सकते हैं। ये विशेष ध्यान रखना है धनु राशि वाले लोगों को। क्या करना है ऐसे लोगों को? भगवान शिव को जल अर्पण करें, महादेव की कृपा आप पर बनी रहेगी। बात करेंगे राशि चक्र की नौवीं राशि यानी मकर राशि की। इस सप्ताह वैसे तो खुद को आप काफी हद तक सेहतमंद महसूस करेंगे मकर राशि वालों। व्यापार में विस्तार करने के लिए किसी प्रकार का लोन या ऋण लेने का अगर आप प्लान कर रहे हैं तो वो भी आपके लिए अच्छा रहने वाला है। हालाँकि इस समय आपको बैंक या किसी अन्य संस्था से लोन मिल तो सकता है, परंतु धन से जुड़े हुए जो भी लेन देन है उसको करते समय बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता है। बहुत सोच समझ करके डिसीजन लें तो बेहतर रहेगा।
इस सप्ताह श्रवण नक्षत्र पर स्थित शनि ग्रह 19 अंश के आसपास मकर राशि में स्थित होने से घर के किसी सदस्य की धूम्रपान की खराब आदत, स्मोकिंग की खराब आदत आपको परेशान कर सकती है। ऐसे में जोश में होश न खोते हुए उन्हें यही समझाने का प्रयास करें कि भाई ये हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, छुड़वाने का प्रयास करें। अगर आप कहीं छात्रों के लिए स्पेशली, अगर वो कहीं बाहर जाने की योजना बना रहे हैं पढ़ाई करने के लिए स्पेशली, तो इस सप्ताह ग्रह नक्षत्रों की जो प्रतिकूल स्थिति है उसकी वजह से आपको भी प्रतीक्षा करनी पड़ेगी। अभी बाहर जाने का कोई योग मकर राशि वालों के लिए नहीं बनेगा। प्रयास जरूर करते रहेगा, लेकिन कोई योग विशेष नहीं बन रहा है। क्या उपाय करना है मकर राशि वाले लोगों को? बड़े बुजुर्गों की सेवा करें और उनसे आशीर्वाद लें, आपके लिए बेहतर रहेगा। अगर आपके बाबा या दादी हैं, उनके पैर छू करके रोजाना उनसे आशीर्वाद लें, बहुत बेहतर रहेगा आपके लिए। राशि चक्र की अगली राशि यानी कुंभ राशि की बात करेंगे। कुंभ राशि वालों के लिए अगर मैं बताऊं तो आपकी राशि में स्थित बृहस्पति और चंद्रमा की युति होने से आपको किसी भी बड़ी समस्या से जूझना नहीं पड़ेगा। और यदि आप घर से जुड़ा कोई इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं तो यह सप्ताह सामान्य से काफी बेहतर रहेगा, क्योंकि ये जो इन्वेस्टमेंट है वो आपके लिए फायदेमंद तो साबित होगा ही होगा, साथ ही अपने घर के किसी हिस्से के किराए आदि के माध्यम से भी आपको अतिरिक्त धन मिलने की संभावनाएं, अर्जन करने की संभावनाएं बन रही हैं। मकर राशि वालों के कुछ जातकों को छोटी बहन को इस सप्ताह मनचाही जॉब मिल सकती है। करियर बहुत सोच समझ करके सटीक साथ के साथ आगे बढ़े तो बेहतर रहेगा, अदरवाइज थोड़ा सा परेशानी करियर को लेकर के रह सकती है। खुद को सर्वोपरि ना समझें कुंभ राशि वालों, खुद को सर्वोपरि ना समझें, दूसरों की मदद ले लें। अगर आपको लगेगा कि आप ही सर्वोपरि हैं, आपको किसी की मदद की जरूरत नहीं है, तो आप गलत कर रहे हैं। भविष्य में असफलता का मुंह देखना पड़ेगा आपको। छात्रों के लिए सप्ताह बहुत अच्छा रहने वाला है कुंभ राशि वालों को। क्या उपाय करना है? अपने इष्ट देवी की पूजा करें और सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। राशि चक्र की आखिरी राशि यानी बारहवीं राशि मीन राशि की बात करेंगे। इस सप्ताह राशि स्वामी बृहस्पति का चंद्रमा के साथ युक्त होने से आप जितना संभव हो अपना कीमती वक्त अपने बच्चों के साथ बिताएं। इस सप्ताह करियर में आपको हर स्थिति में भाग्य का साथ मिलेगा, जो कि इस बात को दर्शाता है कि इस समय आपको अपने वरिष्ठ अधिकारियों से उचित प्रशंसा और सहयोग भी प्राप्त होगा। वहीं आप में से कुछ लोग इस दौरान अपनी मनचाही पदोन्नति यानी प्रमोशन भी प्राप्त कर सकते हैं। मीन राशि के जो छात्र नौकरी की तलाश कर रहे हैं, उन्हें इस सप्ताह नौकरी मिलने में थोड़ी सी प्रतीक्षा और करनी पड़ सकती है। अगर जरूरत पड़े तो घर के बड़ों की सलाह अवश्य लें, बेहतर रहेगा। हार नहीं माननी है, निरंतर प्रयास करते रहें मीन राशि वालों। क्या उपाय करना है? ब्राह्मण को भोजन खिलाएं और घर में सुंदरकांड का पाठ करें, सब कल्याण होगा।
बहुत बहुत आभार आप सबका, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये थी बात राशि फल की 3 तारीख से 9 तारीख तक मई 2021 कैसा रहने वाला है आपका सप्ताह, मेष से लेकर के मीन राशि तक हमने 3 पार्ट में बताया। अगर आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, हमारी हर वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।